अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, जैसे कि हमने जो वो प्रीवियस लेक्चर में eigenvalue and Eigenfunction की डेफिनेशन देखी है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये डेफिनेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी क्योंकि हमने इनसे रिलेटेड क्वेश्चन देखने थे। तो आज की वीडियो लेक्चर में हम जो है इनके इनसे रिलेटेड जो है वो क्वेश्चन देखते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Eigenvalue और Eigenfunction की आ, का क्वेश्चन जो है वो GC main campus mid term के पेपर में भी आया हुआ है। जैसे कि मैंने आपको मिड टर्म के पेपर का सोल्यूशन दिया, वहाँ पर मैंने आपको Eigenvalue और Eigenfunction का क्वेश्चन करवाया है। तो आपको यहाँ पर जब मैं दो क्वेश्चन करवाऊंगी, दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। आपको अगर कहीं से और क्वेश्चन मिलते हैं आप और कर सकते हैं, बट जितने क्वेश्चन मुझे मिलेंगे, जितनी चीज़ें मिलेंगी तो मैं आपको इंशाल्लाह प्रोवाइड करूँगी। तो यहाँ पर हम जब क्वेश्चन नंबर वन में देखें, find the eigenvalue and eigenfunction of the regular SL system. अब यहाँ पर जो दो मैं क्वेश्चन करवाऊंगी उनमें से एक क्वेश्चन जो है वो GC main campus mid term के पेपर में आया हुआ है, यानी कि आप यहीं से अंदाज़ा लगा रहे हैं कि Eigenvalue और Eigenfunction के जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमारे पास क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है हमारे पास यानी कि इक्वेशन क्या है आपके पास u double prime plus lambda u equals to zero with आपके पास कंडीशंस क्या है, इनिशियल एंड बाउंड्री कंडीशन हमें गिवन होती है, क्योंकि हमारे पास जो सिस्टम है वो क्या है, रेगुलर एसएल सिस्टम है, जिसके हमने Eigenvalue और एंड Eigenfunction फाइंड करना है। अब Eigenvalue क्या होती है, लैम्डा, और Eigenfunction क्या होता है, you of x होता है, जो कि कभी भी ज़ीरो नहीं होना चाहिए, यानी कि you of x आपके पास नॉन ज़ीरो होगा तो तभी आपके पास Eigenfunction आएगा। Eigenfunction को हम आइगन सोल्यूशन भी बोलते हैं। अब आपके पास कंडीशन क्या है, u of zero equals to zero and u of pi equals to zero. ये दोनों जो हमारे पास इनिशियल कंडीशन है, इन दोनों कंडीशन को हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे कब, सबसे पहले तो हम इस इक्वेशन को एसएल की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। एसएल की फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद हम इसका you of x calculate करेंगे। You of x calculate करने के बाद हम, क्योंकि हमारे पास ये you of zero की फॉर्म में इक्वेशन यानी कि कंडीशन गिवन है, you of zero का मतलब है कि एक्स यहाँ पे ज़ीरो है, तो यानी कि you of x हमारे पास आएगा तब ये तभी हम जब वो ये कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं। ये कंडीशन अप्लाई करेंगे तो हमारे पास Eigenfunction आएगा। तो मूव करते हैं हम क्वेश्चन के सोल्यूशन की तरफ। बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, इतने मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। तो हम जल्दी से क्वेश्चन के सोल्यूशन की तरफ मूव करते हैं। लेकिन इससे पहले एक चीज़ आपको बताऊं कि हम GC main campus six semester का कोर्स पढ़ रहे हैं, उसके साथ साथ सेम कोर्स जो है एमएससी सेकंड सेमेस्टर का भी है, एमएमपी यानी कि Mathematical Method of Physics हम इसको कर रहे हैं। या आप की जो आउटलाइन में नेम लिखा हो वो क्या है, मैथमेटिकल मेथड, तो ये वही बुक है, ठीक है, और उसी का हम आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं।
कोई भी चीज़ समझ नहीं आती तो आप मुझसे पूछें। उसके अलावा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि आपको कंप्लीट जीसी मेन कैंपस कोर्स के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर लेक्चर्स देंगे। तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो की सीक्वेंस के लिए playlist पर जाएंगे तो playlist पे आपको सारे के सारे लेक्चर सीक्वेंस से मिल जाएंगे। उसके अलावा playlist का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, तो वहाँ से भी आप ले सकते हैं। और आप वीडियो को लाइक करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, और शेयर मस्ट करें और अपना फीडबैक मस्ट दिया करें क्योंकि हम स्टूडेंट की डिमांड पे इस टाइप के लेक्चर्स आपको प्रोवाइड करें। तो हम मूव करते हैं क्वेश्चन के सोल्यूशन की तरफ। अब क्वेश्चन के सोल्यूशन में सबसे पहले हमें गिवन किया है y double prime plus lambda u equals to zero. तो as S L equation is S L equation are, आपके पास एस एल इक्वेशन क्या है, d by d x p of x d u by d x plus q of x u of x plus lambda r of x u of x equals to zero, that is called S L equation. अब इस एस एल इक्वेशन के साथ हमने बेसिकली जो गिवन इक्वेशन है इसको कंपेयर करना है, और यानी कि ये जो गिवन इक्वेशन है इसको हमने एस एल की फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है। देखें कैसे करेंगे, डी बाई डी एक्स लगाया, यहाँ पर देखें डी, यहाँ पर यू डबल प्राइम है, तो आप इस, इसका मतलब क्या है, d square u by d x के, इसका ये मतलब है ना। और इसको आप लिख सकते हैं डी बाई डी एक्स और d u by d x इस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो ये इनके वन है क्योंकि हमने पी ऑफ एक्स की वैल्यू यहाँ से फिर निकाली वन, ठीक है, आप कंपेयर करेंगे। प्लस यहाँ पर कोई टर्म नहीं है, यहाँ पे नेक्स्ट टर्म लैम्डा वाली है, और इस it means के क्यू ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है, जीरो है, और साथ you of x लगा देंगे तो क्यू ऑफ एक्स की वैल्यू हमने जीरो निकाल ली। प्लस लैम्डा लगाएंगे, are of x की वैल्यू यहाँ पे लैम्डा you है, ठीक है, लैम्डा you of x है, तो यहाँ पर बीच में कुछ भी नहीं है तो it means के वन है, तो यानी कि u of x sorry r of x की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई है। और यहाँ से ए और बी आप कैसे निकाल सकते हैं, जो आपके पास कंडीशन गिवन थी u of zero equals to zero और u of pi equals to zero, ये यहाँ से आप ए और बी की वैल्यू निकाल सकते हैं। ये जो वैल्यू होती है ये ए की वैल्यू होगी और जो दूसरी वैल्यू होगी वो बी की होगी, यानी कि बी की वैल्यू क्या है, पाई है, और ए की वैल्यू क्या है, जीरो है। अब यहाँ तक आपने इतना काम कर लिया। अब जो आपके पास गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन है उसको आपने करेक्टरिस्टिक इक्वेशन में या एक्सिलरी इक्वेशन में कन्वर्ट करना है, और ये कन्वर्ट करने का तरीका आप वैसे जो आ, आपके पास जो बुक है मैथमेटिकल मेथड एस एम यूसुफ की जो बुक है उसके चैप्टर नाइन और टेन में आप ये सारी चीज़ें कर चुकी हैं कि एक्सिलरी इक्वेशन या करेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन आप किस तरह से बनाते हैं किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन की, लेकिन यहाँ पर अगेन आप सीख लें। तो देखिए now auxiliary equation A E means के एक्सिलरी इक्वेशन या इसको करेक्टरिस्टिक इक्वेशन भी बोलते हैं। एक्सिलरी इक्वेशन या करेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन आपके पास किस तरह से आएगी, जो डिफरेंशियल इक्वेशन है u double prime plus lambda u, इसकी आपने एक्सिलरी या करेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनानी है, वो कै, कैसे आएगी ये आप आ, सारा का सारा का सारा काम जो वो चैप्टर नाइन और टेन में सीख चुके हैं, एस एम यूसुफ की बुक है मैथमेटिकल मेथड उसमें। तो यहाँ पर हम इसको कन्वर्ट करेंगे तो d square plus lambda equals to zero आ जाएगा। यहाँ से आपने डी की वैल्यू निकाली, डी की वैल्यू क्या आ गई, plus minus iota square root of pi आ गया, सॉरी स्क्वायर रूट ऑफ lambda आ गया। अब यहाँ पर आप आपके पास ये कौन सा है, कम्प्लेक्स रूट है।
ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में हम इसको लिख लेते हैं। तो ज़ीरो प्लस के plus minus iota square root of lambda आ गया। यहाँ पर अब आपके पास ये जो कम्प्लेक्स नंबर है, कम्प्लेक्स नंबर जब आपके पास आ जाए तो उसके लिए आपने चैप्टर नाइन और टेन में जो वो सीखा था कि जब कम्प्लेक्स नंबर आ जाए तो आपके पास इस टाइप का फॉर्मूला लगाए लगता है। यहाँ पर you of x आता है, आर इस एन आता है। अब एन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एन क्या है, ज़ीरो है, यानी कि आर एस पर ए लिख लें, ठीक है, ए लिख लें अपनी आसानी के लिए, क्योंकि हम ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में इसको पढ़ रहे हैं, A plus minus iota B, ठीक है। तो एक ए क्या है, यहाँ पे ज़ीरो है, तो आर आर की पावर ज़ीरो क्या आएगी, वन आ जाएगी। तो नेक्स्ट स्टेप में हम इसको वन लिखेंगे, वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट ए कॉज ऑफ आपके पास रूट क्या है, यहाँ पर स्क्वायर रूट ऑफ पाई है तो स्क्वायर रूट ऑफ पाई लिखेंगे, sorry square root of lambda, एक तो मुझे याद नहीं रहती, स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा है, ठीक है। तो cos of square root of lambda x plus b square root of sine of square root of lambda x आ गया। अब यहाँ पर मैंने जैसे कि बताया आर आर की पावर ज़ीरो है और नॉट क्या होगा, वन हो जाएगा, तो यहाँ पे वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो आपके पास you of x क्या आ जाएगा, a cos of square root of lambda x plus b sine of square root of lambda x. तो यहाँ पे पास इक्वेशन नंबर वन आ गई, आपने इसको इक्वेशन नंबर वन का नाम दे दिया। यहाँ पर अब आप जो है वो इनिशियल कंडीशंस पुट करेंगे। आपके पास कंडीशन क्या है, u of zero equals to zero, it means के एक्स की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है। और यहाँ पर एक्स की वैल्यू ज़ीरो पुट करेंगे तो you of zero किसकी इक्वल है, ज़ीरो क्या है, तो यहाँ पर ज़ीरो अप्लाई कर दिया, प्लस सॉरी इक्वल के दूसरी साइड पे देखें तो a into cos of zero क्या होता है, वन होता है, तो ए इंटू वन लिख दिया। और यहाँ पर साइन ऑफ ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा तो ज़ीरो मैंने लिख दिया डायरेक्ट, आपको ये बातें पता हैं, ठीक है। कॉस ज़ीरो वन होता है और साइन ज़ीरो, जब ज़ीरो पुट करेंगे तो साइन की साइड टर्म ज़ीरो हो जाएगी, तो साइन ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, तो ए की वैल्यू यहाँ से आ गई ज़ीरो। अब हम जब वो दूसरी भी इनिशियल कंडीशन पुट कर लेते हैं, दूसरी कंडीशन क्या है, u of pi equals to zero, हम इस कंडीशन को भी पुट करते हैं। और मज़ीद हम जब वो, क्योंकि हमने जो है वो you of x calculate करना है, you of x आपके पास क्या है, Eigenfunction है। अब Eigenfunction कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या चाहिए, Eigenfunction u of x है, इसको कैलकुलेट करने के लिए हमें यहाँ पर इसके मिड में एक और अननोन वैल्यू है जो कि क्या है, लैम्डा की है, यानी कि Eigenvalue भी हमें चाहिए। तो Eigenvalue होगी हमारे पास तो Eigenfunction आएगा, ठीक है। तो अब हम दूसरी कंडीशन भी अप्लाई कर लेते हैं। अब देखें यहाँ पर हम जो है वो दूसरी कंडीशन पुट करेंगे। दूसरी कंडीशन क्या है, u of pi equals to zero, तो यहाँ पे एक्स क्या है, एक्स इक्वल है पाई के, ठीक है। तो यहाँ पर you of x है, you you of x था इक्वेशन नंबर वन में, तो देखें वन इम्प्लाई सामने लिखा इक्वेशन नंबर वन में जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पर पाई पुट करेंगे तो u of pi equals to zero है, तो यहाँ पर हमने जीरो पुट कर दिया। A cos of square root of lambda pi आ गया, एक्स की जगह हमने पाई पुट कर दिया और सेम चीज़ हमने यहाँ पर भी की। अब देखिए हमें पता है कि ए की वैल्यू हमने क्या निकाली है, जीरो निकाली है, तो ए वाली टर्म तो जीरो जीरो हो जाएगी, पीछे बची बी वाली टर्म, तो zero equals to b sine of square root of lambda pi. अब हम अब देखें यहाँ पर दो टर्म है, एक तो बी है और एक sine of square root of lambda pi है। अब दोनों में से कोई एक टर्म जीरो होगी, दोनों आप यानी कि आंसर ज़ीरो है तो या तो दोनों ज़ीरो हो सकते हैं या दोनों में से कोई एक ज़ीरो होगी। तो हम कहते हैं कि बी ज़ीरो नहीं है, b does not equal zero, तो sine of square root of lambda pi equal to zero होगा, ये टर्म ज़ीरो होगी। तो इस टर्म को ज़ीरो हमने रखा है तो साइन को दूसरी साइड पे लेके जाएंगे तो साइन इनवर्स हो जाएगा, square root of lambda pi equals to sine inverse of zero, sine inverse of zero. Sine अपना आंसर कहाँ कहाँ पे ज़ीरो देता है आपको पता है, पाई पे, टू पाई पे, थ्री पाई पे, फोर पाई पे। तो हमने इन जनरल लिख लिया एन पाई, ठीक है, क्योंकि ये pi, two pi, three pi, even के ज़ीरो पे भी, ठीक है, ज़ीरो पे भी देता है। तो ये सारे के सारे यानी कि इन पे सारे के सारे आंसर जो है वो साइन के ज़ीरो आते हैं। तो हमने इसको इन जनरली लिख लिया एन पाई, ठीक है। तो पाई पाई से कैंसिल हो जाएगा तो स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा, और लैम्डा की वैल्यू क्या आ जाएगी, एन आ जाएगी। अब यहाँ पर लैम्डा एन हमने क्यों लिखा है, ये छोटा सा एन हमने क्यों लिखा है, क्योंकि हमने एनथ वैल्यू यहाँ पर ली है। साइन इनवर्स ऑफ ज़ीरो जब हमने निकाला तो एनथ वैल्यू ली है, that's why हमने लैम्डा भी एनथ ले लिया और लैम्डा एन इक्वल हो जाएगा एन स्क्वायर के। तो यहाँ पर हमारे पास जो लैम्डा की वैल्यू है एन स्क्वायर, ये बेसिकली क्या है, Eigenvalue है इस डिफरेंशियल इक्वेशन की जो हमें क्वेश्चन में गिवन थी। अब हम जो वो Eigenfunction भी फाइंड कर लेते हैं, Eigenfunction या आइगन सोल्यूशन। अब देखिए यहाँ यहाँ पर हमारे पास लैम्डा की वैल्यू आ गई है स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा, यानी कि लैम्डा हमारे पास क्या है, एन स्क्वायर आया है, लैम्डा एन स्क्वायर आ गया। लैम्डा की वैल्यू हमारे पास क्या क्या एन स्क्वायर आ गया। तो यहाँ पे हमारे पास स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा की वैल्यू क्या है, एन है। हमें स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा की वैल्यू पुट करनी थी you of x में, तो हमें आ, हमने यहाँ पे लिख लिया कि square root of lambda equals to n, ये हमने पुट करना है इक्वेशन नंबर वन में। और उसके अलावा एक और वैल्यू है ये ए की, ए क्या आ गया, जीरो आ गया, तो ए की जगह हम जीरो पुट करेंगे। तो आप इक्वेशन नंबर वन में ये सारी वैल्यूज पुट करनी है। तो सबसे पहले इक्वेशन नंबर वन हमने लिख ली, one implies u of x equals to a cos of square root of lambda x plus b sine of square root of lambda x आ गया। अब यहाँ पर ए की जगह जीरो पुट करेंगे तो साइन की सारी टर्म जीरो हो जाएगी। अब बी वाली term as it sine as it square root of lambda की जगह एन लिखा, साइन एन एक्स आ गया। अब हम मैंने क्या बताया कि हमने लैम्डा जो निकाला था, यानी कि जो हमारे पास Eigenvalue की Eigenvalue आई है वो हमने इन जनरल निकाली है, एन टर्म निकाली है। तो इसलिए यहाँ पर हम यू एन ऑफ एक्स लिखेंगे और यहाँ पर बी की जगह बी एन लिख लिया और साइन ऑफ एन एक्स आ गया, ठीक हो गया। Which is the eigenfunction, ये आपके पास क्या है, यू, ये वाला, ये आपके पास Eigenfunction है corresponding to the eigenvalue. Eigenvalue आपके पास क्या है यहाँ पे lambda equals to n square है। तो ये आपके पास आंसर है क्वेश्चन नंबर वन का, जो कि मैंने आपको कंप्लीट इसका मतलब डिटेल में सोल्यूशन दिया। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो एक question GC main campus mid term के पेपर में आया हुआ है, तो वो कौन सा क्वेश्चन है, बेसिकली क्वेश्चन नंबर टू है, जो अभी मैं आपको बताने लगी हूँ, जो आपके साथ डिस्कस करने लगी हूँ। तो देखिए हमारे पास सेकंड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन में हमारे पास क्या है, determine the eigenvalue and eigenfunction. यहाँ पर आप एंड Eigenfunction लिख लीजिएगा। अब the system कौन सा सिस्टम है, यू यानी कि आपके पास जो डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन है u double prime plus lambda u equals to zero, और यहाँ पर हमारे पास फंक्शन तो वही है, डिफरेंशियल इक्वेशन तो वही है, लेकिन हमारे पास जो इनिशियल कंडीशन है वो चेंज है। U of zero equals to u of pi and u prime of zero equals to two u prime of pi. तो जब हमारे पास इनिशियल या बाउंड्री कंडीशन जब वो चेंज हो जाती है तो हमारे पास क्वेश्चन भी टोटली चेंज हो जाता है। स्टार्टिंग के कॉन्सेप्ट जो स्टेप्स होंगे वो तो सेम होंगे, सेम कॉन्सेप्ट होगा, लेकिन जो स्टेप्स भी सेम होंगे और कॉन्सेप्ट भी सेम होगा, लेकिन नेक्स्ट जाके जब हम जो वो कंडीशन अप्लाई करेंगे तो आपके पास टोटली क्वेश्चन का आंसर भी चेंज आ जाएगा, सब कुछ चेंज हो जाएगा। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, एज गिवन, गिवन हमारे पास जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वो क्या है, u double prime plus lambda u equals to zero. यही वो क्वेश्चन है जो GC main campus mid term के पेपर में आया हुआ है। तो आपने इसको अच्छे से नोट डाउन करना है और क्वेश्चन नंबर वन को भी अच्छे से नोट डाउन करना है। दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दोनों में से कोई भी आपके पास फाइनल में आ सकता है, ठीक है। U double prime plus lambda u equals to zero, ये आपके पास इक्वेशन है जो कि डिफरेंशियल इक्वेशन आपको गिवन है। यहाँ से आप एक्सिलरी इक्वेशन बनाएंगे, जैसे कि आप क्वेश्चन नंबर वन में बना चुके हैं, तो d square plus lambda equals to zero आ जाएगा। यहाँ से डी की वैल्यू निकाल लेंगे, plus minus iota square root of two आ जाएगा। यहाँ से आपके पास डी को लिख सकते हैं, d equals to zero plus minus iota square root of pi, इस तरह से स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा इस तरह से लिख सकते हैं। और यहाँ से आप, आप देख सकते हैं सेम मेथड हम अप्लाई करेंगे, जैसे क्वेश्चन नंबर वन में अप्लाई किया था, तो आपके पास you of x आ जाएगा, यानी कि यहाँ पे r naught equals to one हो जाएगा क्योंकि आपके पास ज़ीरो है और बाकी are not one है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर मेंशन नहीं किया, मैं क्वेश्चन नंबर वन में डिटेल में बता चुकी हूँ। नेक्स्ट आपके पास है a cos of square root of lambda x plus b sine of square root of lambda x, ये यहाँ से हमने पुट किया है, ठीक है। और यहाँ पर हमने you prime of x क्यों निकाला है, क्योंकि हमारे पास जो दूसरी कंडीशन है उसमें डेरिवेटिव है, you prime of zero और you prime of पाई, इस टाइप की कंडीशन है, तो हमने डेरिवेटिव भी ले लिया। हमने फर्स्ट इक्वेशन बनाई है you of x को, और सेकंड इक्वेशन हम सेकंड इक्वेशन के लिए हम जब यानी कि सेकंड इक्वेशन को जिसको हमने नेम दिया है वो बेसिकली क्या है, डेरिवेटिव वाली इक्वेशन है, क्योंकि हमने डेरिवेटिव क्यों लिया इसकी रीज़न मैंने आपको बताई है, क्योंकि हमें कंडीशन जो गिवन थी हमने वो कंडीशन पुट करनी है, इसलिए हमने क्या किया डेरिवेटिव ले लिया। तो you prime of x हमारे पास क्या आ जाएगा, minus square root of lambda a sine square root of lambda x plus b square root of lambda cos of square root of lambda x. Derivative लेना आप जानते हैं, इसलिए मैं यहाँ पर नहीं बता रही, ठीक हो गया। तो डेरिवेटिव आप लेंगे तो ये वाली टर्म आ जाएगी, यानी कि इक्वेशन नंबर टू का आप इसको नेम दे दोगे। अब आपने क्या करनी है, ये जो कंडीशन गिवन है इन कंडीशंस को आपने पुट करना है, अप्लाई करना है और आपने Eigenvalue lambda और eigen function u of x की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो हम जो है वो सबसे पहले कंडीशन अप्लाई कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम जो वो सबसे पहले कंडीशन अप्लाई करते हैं as u of zero equals to u of pi, तो हमने ये कंडीशन अप्लाई कर दिया है। सब ये दोनों इक्वल हैं तो हमने एक्स की जगह ज़ीरो पुट किया और दूसरी साइड पे हमने एक्स की जगह पाई पुट किया है। तो आपके पास देखें एक्स की जगह जब हम ज़ीरो पुट करेंगे you of x वाली टर्म में, आपके पास ए जस्ट बचेगा, ये आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, इजीली पुट कर सकते हैं। और दूसरी साइड पे जब आप पुट करेंगे यानी कि जो आप इक्वेट करेंगे you of x में ही आपने बेसिकली पाई पुट करना है, तो एक्स की जगह पाई पुट करेंगे तो a cos of square root of lambda a lambda pi plus b sine of square root of lambda pi आ जाएगा। आप इसको इक्वेशन नंबर थ्री का नाम दे देंगे क्योंकि यहाँ से हम कोई ए या बी की वैल्यू नहीं फाइंड आउट कर रहे, हमें कुछ समझ नहीं आ रही, तो हम जब वो दूसरी कंडीशन भी अप्लाई कर, करते हैं मे बी कि ए या बी की वैल्यू आ जाए। अगर नहीं आती तो हम उसके लिए फिर और मेथड अप्लाई करेंगे। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें हम एक डिफ़िकल्ट मेथड या एक डिफरेंट मेथड देखने लगे हैं जो कि बहुत से बच्चों को नहीं पता। अब देखिए इसमें क्या है, as u prime of zero equals to two u prime of pi. यहाँ पर you prime of zero जो आपके पास you prime of x वाली टर्म आई थी उसमें एक्स की जगह जीरो पुट करें तो आपके पास b square root of lambda बच जाएगा और दूसरी साइड पे टू टू एज it रहा you prime of पाई में तो एक्स की जगह पाई पुट करें, you prime of x में इसी इक्वेशन में एक्स की जगह पाई पुट करें तो आपके पास this one आ जाएगा minus square root of lambda a sine square root of lambda pi plus b square root of lambda cos of square root of lambda pi आ जाएगा। यहाँ से देखें स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा यहाँ से कॉमन आ जाता है तो square root of lambda square root of lambda से कैंसिल आउट हो जाएगा तो बी इक्वल आ जाएगा minus two a sine square root of lambda pi plus b cos square root of lambda pi. यहाँ पर भी देखें तो यहाँ पर भी आप ए या बी की वैल्यू नहीं फाइंड आउट कर सकते। तो यहाँ से हमने क्या किया है, देखें यहाँ पर हम ए वाली टर्म को एक साइड पे ले गए तो two a sine square root of lambda pi आ जाएगा। यहाँ पर पाई लिखा हुआ है, ए नहीं लिखा हुआ। अच्छा, और नेक्स्ट देखें यहाँ पर ये जो बी है ये दूसरी साइड पे जाएगा तो बी कॉमन ले लें तो two cos square root of lambda pi minus one आ जाएगा। तो इसी तरह से आप इक्वेशन नंबर थ्री का भी निकालें तो आपके पास क्या आ जाएगा, ए वाई टर्म को एक साइड पे करेंगे तो a into one minus cos square root of lambda pi equal आ जाएगा b sine square root of lambda pi के। आप इन दोनों इक्वेशंस को, इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को इक्वल टू जीरो भी पुट कर सकते हैं, यानी कि सारी की सारी टर्म को एक साइड पे लेकर जाएँ और इक्वल्स टू जीरो कर लें। ठीक है, अब हमने क्या करना है, now for non trivial solution of a and b. A और बी का हमें नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन चाहिए क्योंकि हमने you of x से कैलकुलेट करना है, यानी कि Eigenfunction कैलकुलेट करना है। Eigenfunction कैलकुलेट करने के लिए हमें जो है हमेशा you of x जो है, you of x में ए और बी की जो सोल्यूशन होता है, यानी कि ए और बी की जो वैल्यूज होती हैं वो नॉन ट्रिवियल होनी चाहिए, यानी कि ज़ीरो ना हो, ए you of x कभी भी ज़ीरो ना हो, तभी आप जो वो Eigenfunction कैलकुलेट कर सकते हैं। ये हमने डेफिनेशन में ही देखा है Eigenfunction और Eigenvalue की डेफिनेशन में। तो sir u of x calculate करने के लिए अब हम कौन सा प्रोसेस ऐसा करेंगे, मैं आपको बताती हूँ। तो देखें हम जो ए और बी की value find sorry lambda eigenvalue की Eigenvalue फाइंड करने के लिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, ए वाली टर्म्स को यहाँ पर लिखा और बी वाली टर्म्स को यहाँ पर लिखा, जो आपके पास इक्वेशंस बनी हैं जिनमें हमने जो ए और बी की टर्म्स सेपरेट किए हैं। अब हमने जो वो लैम्डा की वैल्यू निकालनी है, यानी कि Eigenvalue निकालनी है, क्योंकि हमने Eigenfunction निकालना है तो Eigenvalue हमें हमारे पास होगी तो Eigenfunction आएगा। तो यहाँ पर हमने इसको डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिख लिया, ए वाली साइड टर्म्स इधर हमने लिख ली दोनों इक्वेशंस की और बी वाली टर्म इधर लिख ली। इनका हम जो वो डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करेंगे सिंपली, जैसे टू क्रॉस टू का आपके पास डिटर्मिनेंट होता है, यानी कि आप आपस में टर्म्स को क्रॉस आउट करते हैं, उसी तरह से हमने क्रॉस करना है और इनको मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करना आप खुद जानते हैं, मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास ये सारी टर्म्स आ जाएंगी। अब यहाँ पर देखिए वन एज it, ये minus two cos square root of lambda pi और minus cos of square root of lambda pi, ये दोनों एड अप होंगे तो minus three cos of square root of lambda pi आ जाएगा। यहाँ से और यहाँ से टू कॉमन ले लिया तो cos square square root of lambda pi plus sine square square root of lambda pi आ जाएगा। अब देखें यहाँ पे पास ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी बनी है, यानी कि ये वन बन जाएगा, तो यहाँ पर जस्ट टू बचेगा, टू प्लस वन करेंगे तो थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पे पास ये फॉर्म आ जाएगी। यहाँ से आप स्क्वायर रूट ऑफ यानी कि यहाँ से आप Eigenvalue कैलकुलेट करनी है तो Eigenvalue हम कैलकुलेट कर लेते हैं। कैलकुलेट कैसे करेंगे इसको मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर देखिए हम जो वो स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा की वैल्यू निकालेंगे सबसे पहले और फिर हमारे पास लैम्डा की वैल्यू आएगी। अब यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू कैसे निकालेंगे, देखिए हमारे पास minus three cos of square root of lambda pi ये इधर देगा और इस साइड पे ये जो प्लस थ्री है इधर आके माइनस थ्री हो जाएगा। यहाँ से माइनस थ्री और माइनस थ्री कैंसिल आउट कर दें तो cos of square root of lambda pi equal आ जाएगा वन के। तो यहाँ पर हम कॉस को दूसरी साइड पे लेके लेके जाएंगे तो कॉस इनवर्स हो जाएगा square root of lambda pi equal आ जाएगा cos inverse of one. Cos inverse of one, cos अपना आंसर कहाँ कहाँ पे वन देता है तो वो आपके पास टू एन पाई पे वन आंसर देता है। ठीक है, हमने इसको इन जनरली लिख लिया है। यहाँ से पाई पाई के साथ कैंसिल हो जाएगा, square root of lambda equal आ जाएगा टू एन के। तो हमारे पास आ, हमें जो है वो लैम्डा की वैल्यू चाहिए क्योंकि हमने Eigenvalue कैलकुलेट करनी है, तो लैम्डा इक्वल आ जाएगा फोर एन की के। There are eigenvalue and the corresponding eigenfunction. Eigenfunction हमारे पास क्या हो जाएगा, जो आपके पास you of x की फॉर्म है उसमें यू एन ऑफ लिख यू एन ऑफ एक्स लिख लिख देंगे क्योंकि आपने जो लैम्डा की वैल्यू निकाली है वो एन एच टर्म निकाली है। यहाँ पर आपने देखी कॉस इनवर्स ऑफ वन की जगह एन एच टर्म पुट की है टू एन पाई। ठीक हो गया। तो यहाँ पर ए एन कॉज ऑफ यहाँ जहाँ जहाँ पे जहाँ जहाँ पे स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा होगा वहाँ पर आप टू एन पुट करेंगे। स्क्वायर रूट ऑफ लैम्डा की जगह टू एन पुट कर देंगे क्योंकि हमारे पास you of x में square root of lambda include था, तो वहाँ पर हमने टू एन पुट कर दिया और साथ एक्स आ गया, b n sine of two n x आ गया, और ये आपके पास आंसर है क्वेश्चन नंबर टू का। कोई भी चीज़ समझ नहीं आती तो आप, आप मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि हमने Eigenvalue और Eigenfunction से रिलेटेड हमने क्वेश्चन देखे हैं और जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक हो गया, तो कोई भी चीज़ समझ नहीं आती तो पूछें, अदरवाइज़ आप क्या करें, आ, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक मस्ट करें, अपना फीडबैक मस्ट दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको GC main campus six semester and MSc, B S six semester and MSc second semester के प्रॉपर लेक्चर्स मिलने वाले हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की सीक्वेंस के लिए playlist पे जाएं ताकि आपका कोई भी लेक्चर मिस ना हो सके। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।